वो आंकड़े ही हैं जो सफलता का ताज पहना देती हैं और वो आंकड़े ही तो हैं जो नाकामयाबी के राज खोल देती हैं। वो आंकड़े ही होते हैं जो ज़िंदगी या business का भविष्य निर्धारित करता है। दोस्तों नमस्कार, मैं mohan thawait m take channel में आपका स्वागत करता हूँ। अपने जीवन में परेशानियों का सामना वही करता है जो नए चुनौतियों को स्वीकार करता है, लड़ता है और अपने कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ता है। जिसे परेशानी से डर लगता है वो केवल औसत business में पूरी ज़िंदगी को झोंक देता है। अगर आप गौर करें तो अधिकांश व्यापारी भाइयों के पास इस तरह के सवालों का कोई जवाब नहीं होता। जैसे कि शॉप में कितने का स्टॉक है तो वो कहेंगे पता नहीं। महीने में कितना कमाते हैं आप तो वो कहेंगे पता नहीं। मार्केट में कितना उधार फंसा है तो वो कहेंगे पता नहीं। व्यापारियों का देनदारी कितना है, कब चुकाना है, ये पता नहीं। कैसे मैनेज होगा, ये पता नहीं। business और घर का खर्च मिलाकर महीने में कुल खर्च कितना है तो वो बोलेंगे पता नहीं। आने वाले एक साल में कितना बचत हो पाएगा ये भी पता नहीं। अगले एक साल में कितना प्रोग्रेस करना है तो अभी इसके बारे में सोचा नहीं। इसका मतलब तो यही होता है कि अपने हाथ में एक ऐसी गाड़ी है जिसमें कोई ब्रेक ही नहीं है, या उसमें पेट्रोल कितना है ये भी पता नहीं, कितनी दूरी तक जाएगा ये पता नहीं। तो ये समझ लेना कि बड़े मुकाम तक पहुँचने का भी कोई गारंटी नहीं है। चाहे business हो या गाड़ी, दोनों पर एक ही सिद्धांत लागू होता है। अगर अपने business को हेल्दी और स्वस्थ बनाना है, अपने business के डायरेक्शन को सही करना है, अपने business को अपने कंट्रोल में रखना है, तो इसके लिए आपके पास अपने business के परफेक्ट आंकड़ों का होना बहुत जरूरी है। और आपने कई ऐसे लोगों के बारे में सुना भी होगा कि फला आदमी का business अच्छा चल रहा था, पता नहीं कैसे डूब गया। दरअसल बिना प्लानिंग, बिना लक्ष्य और अपने business के जरूरी या अति महत्वपूर्ण डेटा का सही आकलन नहीं कर पाना, समय रहते सही कदम नहीं उठा पाना ही business डूबने का सबसे बड़ा कारण होता है। क्या आपको मालूम है खीर कैसे बनाया जाता है? सिंपल सा प्रिंसिपल है, दूध डालो, पानी डालो, चावल डालो, शुगर डालो और उबाल दो, खीर तैयार। लेकिन स्वादिष्ट खीर बनाना हो तो इन सभी इंग्रेडिएंट्स को सही अनुपात में डालना होगा। इलायची और ड्राई फ्रूट भी डालना होगा और सही तापमान में एक निश्चित समय तक पकाना होगा। क्या यह सही है? खीर बनाने और स्वादिष्ट खीर बनाने में फर्क उचित अनुपात या सही आंकड़ों का और सही तापमान में सही समय तक उसे पकाने का होता है। दोस्तों, यही बात business में भी लागू होता है।
business करने में और बेहतर business करने में भी अंतर आंकड़ों का ही होता है। अगर आप अगले स्टेप में बतलाए गए आंकड़े तैयार करते हैं तो आपको किसी और मोटिवेशन की जरूरत भी नहीं होगा, बल्कि आपके आंकड़े आपको सही दिशा में जाने के लिए प्रेरित करता रहेगा। इसके लिए आपको प्रतिदिन सात अलग-अलग तरह के आंकड़ों को, जैसे बिक्री, खरीदी, पेमेंट, लेन देन, खर्च, स्टॉक आदि की मात्रा को एंट्री करना होगा। आप चाहें तो अपने मोबाइल, लैपटॉप या कंप्यूटर से किसी ऐप के द्वारा, जैसे व्यापार ऐप, माई बिल बुक एप्लीकेशन, इनसे भी आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इनका उपयोग नहीं करते हैं तो ये काम आपको अलग-अलग खाते या रजिस्टर में मेंटेन करना होगा। तो आइए जानते हैं। पहला पॉइंट, प्रोडक्ट एंट्री रजिस्टर, रोजनामचा। एक सवाल आपसे दोस्तों, परसों रात्रि में आपने भोजन के साथ कौन सा सब्जी खाया था, क्या आपको याद है? शायद नहीं, या हो सकता है आपको मालूम हो, लेकिन निन्यानवे प्रतिशत लोगों को यह याद नहीं रहता कि परसों कौन सा सब्जी खाया था। तो अगर आपका कोई व्यापारी आपसे कहे कि पिछले माह का एक कलम आपका बाकी है या कुछ आइटम आपके पास आया था जिनमें इन दो वैरायटी को बिल में ऐड नहीं किया गया था, तो क्या आप सौ परसेंट श्योर होकर बतला पाएंगे कि वो आइटम आपके पास आया था या नहीं? मुश्किल होगा, दिमाग पर जोर देकर सोचना होगा, लेकिन कोई गारंटी नहीं कि याद आ ही जाए। और अगर आप अपनी खरीदी की वस्तु का प्रतिदिन एंट्री रिकॉर्ड रखते हैं तो तुरंत पन्ने पलटकर चेक कर सकते हैं कि जो आपका व्यापारी कह रहा है वो सही है या गलत, या फिर उस तारीख में आपके पास क्या-क्या सामान आया था और आपके पास बिल भी नहीं है तो उसका डिटेल बतलाकर उससे दोबारा बिल देने को कह भी सकते हैं। दूसरी बात, अपने खरीदी के आंकड़ों से आप पता लगा सकते हैं कि कब कहां से महीने में या साल में कितना खरीदी किया था। तीसरी बात, अगर दो तीन जगह से एक ही वैरायटी कीमत में फर्क की वजह से अगर आप खरीदते हैं और कभी किसी वस्तु में कोई प्रॉब्लम आ जाए, जैसे एक्सपायरी डेट या डैमेज का, तो इस रोजनामचा से जान सकते हैं कि कौन सा वस्तु कब कहां से खरीदा गया था। इस तरह से रोजनामचा में प्रोडक्ट एंट्री और भी कई तरह से मददगार साबित हो सकता है। दूसरा पॉइंट, पेमेंट डायरी। एक दूसरी डायरी बनाएं जिसमें अपने हिसाब से जब भी किसी को पेमेंट देते हैं, चाहे व्यापारी हो चाहे किसी भी कार्य के लिए दिया जाने वाला पैसा हो, उसे तुरंत एक डायरी में नोट कर लीजिए। दिमाग में विचारों का हमेशा सैलाब उमड़ते रहता है। कई बार पेमेंट देना तो याद आ जाता है, लेकिन तारीख अक्सर याद नहीं रहता। आपका कोई व्यापारी आपको फोन करके ये कह दे कि दो माह पहले का एक बिल पेमेंट नहीं हुआ है और आप कहीं पर नोट करके नहीं रखते हैं, तो आपको मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। या अगर कभी किसी के साथ भी पैसों के लेन देन में फर्क पड़ने की संभावना हो तो आपका पेमेंट नोट करने वाला डायरी आपका सबसे बड़ा सबूत बन सकता है।
और आप बता भी सकते हैं कि इतने तारीख को मैंने इतना पैसा आपको दिया था। ये देखिए, मैंने तुरंत नोट भी किया था। इसके अलावा महीने या साल भर के अपने खर्चे या व्यापारी पेमेंट का आंकड़ा भी इस पेमेंट डायरी से आप आसानी से जान पाएंगे। इसलिए लेन देन के मामले में परफेक्ट बने। इस डायरी में अपने शॉप से किसी भी खर्च या किसी भी पार्टी को दिया जाने वाला पेमेंट जरूर नोट करें। आप चाहें तो इसे छोटे पॉकेट डायरी पर भी प्रतिदिन नोट कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट, व्यापारी खाता। आप नकदी खरीदी करें या क्रेडिट में, अपने सभी व्यापारियों से लेन देन का डाटा नोट करने के लिए एक खाता जरूर बनाएं। जब खरीदी करें उनके बिल के अमाउंट को तारीख के साथ अपने खाते में नोट जरूर करें। अगर आप उधार में खरीदी करते हैं तो आपके लिए और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। जब भी आप पेमेंट देते हैं उसे भी तारीख के साथ जरूर नोट करें। कभी-कभी दिमाग कंफ्यूज भी हो जाता है कि अरे यार, उसके यहां से पंद्रह दिन पहले सामान आया था, उसका पेमेंट गया है या नहीं, तो ये खाता इस बात को क्लियर कर देगा। कभी कोई पार्टी पेमेंट के बारे में पूछता है कि आपने पिछली बार कितना पेमेंट दिया था, तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर होकर बता भी सकते हैं कि आपने कितना पैसा पेमेंट किया था। यह भी एक तरह से आपको भूल चूक या डबल पेमेंट से बचाता है। पॉइंट नंबर चार, बिल मैनेजमेंट फाइल। जब आप खरीदी करते हैं अपने व्यापारी से बिल जरूर लेते होंगे, उसे एक फाइल में सेव रख लीजिए और कम से कम उस वक्त तक सुरक्षित रखिए जब तक उसके बाद आने वाला बिल पेड ना हो जाए, या फिर अगर टोटल कैश में खरीदी करते हैं तो जब तक कि उस बिल को अच्छे से समझ ना लें या उस बिल से खरीदे हुए आइटम आपके पास बिक ना जाए या उस बिल से खरीदे हुए आइटम आपके पास बिक ना जाए, क्योंकि कभी भी कीमत देखने की जरूरत पड़ सकता है। अगर आपके पास बिल है तो अलग-अलग व्यापारियों के प्राइस को कंपेयर कर सकते हैं और जान भी सकते हैं कि कहां खरीदी कम कीमत पर होगा। पांचवा पॉइंट, प्रोडक्ट प्राइस डायरी। दोस्तों, आप तो ये भी जानते हैं कि आज वैरायटी भी कितना ज्यादा बढ़ गया है। एक एक आइटम के भी दस-दस वैरायटी या उससे ज्यादा, और कई बार कम बिकने वाले सामानों का कीमत याद भी नहीं रह पाता। अगर आपने बिल फाड़कर फेंक दिया है तब तो और मुश्किल हो जाता है वास्तविक खरीदी कीमत को जानना। तो इसका सबसे बढ़िया उपाय यह है कि एक डायरी बनाकर हर नए स्टॉक की खरीदी और बिक्री कीमत को एंट्री कर लेना चाहिए। कई बार तो हमें याद रहता है कि बेचना किस कीमत पर है, लेकिन यह याद नहीं रहता कि खरीदी किस प्राइस पर हुआ है।
अगर ग्राहक कम कीमत में मांगता है तो कम मार्जिन के कंफ्यूजन की वजह से ग्राहक को लौटा देते हैं। बाद में याद आता है कि खरीदी किस कीमत पर हुआ था, तो उस समय बहुत पछतावा भी होता है मन में। या फिर आपके अलावा कोई और भी सदस्य शॉप में बैठता है जिसे खरीदी बिक्री कीमत का सही जानकारी नहीं है, तो वो कम या ज्यादा कीमत पर भी बेच सकता है। या फिर अगर आप प्राइस वाला डायरी मेंटेन करते हैं तो आपके परिवार का कोई और सदस्य आपकी गैरहाजिरी में आपको बार-बार फोन करके ये नहीं पूछेगा कि फला वस्तु का खरीदी या बिक्री कीमत क्या है। इस तरह से बहुत सारे हालात में आपका ये बिक्री प्राइस वाला डायरी आपकी बहुत मदद करेगा। छठा पॉइंट, उधार खाता। केवल कैश बेचने वाले काउंटर को छोड़कर छोटा business में छोटा खाता, बड़ा रिटेल या होलसेल business में एरिया के हिसाब से अनेक प्रकार के उधार खाता ये मेंटेन किया जाता है। जब उधार देते हैं तो उधार के साथ उधार वाला अमाउंट भी लिखते हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग क्रेडिट में सामान बेचते वक्त उसके साथ ही ग्राहक के पैसा पेमेंट करने की तारीख लिखते हैं। मेरी सलाह माने तो उधार देने के साथ ही वापसी की तारीख जरूर नोट करें और इस खाते का पन्ना दो चार दिन में एक बार जरूर पलटें, ताकि जिसका पेमेंट देने का वक्त आ गया हो उसे सूचित करते बने, उन्हें याद दिलाते बने कि पेमेंट का वक्त आ गया है। पॉइंट नंबर सात, नए ग्राहक और व्यापारी के फोन नंबर का डायरी। ग्राहक चाहे पुराना हो या नया, हर किसी का फोन नंबर एक डायरी पर हमेशा नोट करें। इसका फायदा यह होगा कि आप उन्हें दीपावली, दशहरा, होली आदि विश कर सकते हैं, ऑफर या स्कीम के बारे में उन्हें बता सकते हैं। कुछ दिनों से अगर कोई शॉप में नहीं आ रहा हो तो उसका कारण जान सकते हैं। पेमेंट लेट हो रहा हो तो उन्हें मैसेज भेज सकते हैं या उन्हें याद दिला सकते हैं। ऑर्डर के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। प्रोडक्ट सप्लाई में सही लोकेशन पर बिना परेशानी के आसानी से डिलीवरी दिया जा सकता है। व्हाट्सएप, फेसबुक के द्वारा नए प्रोडक्ट की एड दिखाया जा सकता है। अगर आप कस्टमर के फोन नंबर हमेशा रखते हैं तो अपने सर्विस के बारे में अपने फोन नंबर वाले डायरी को एक दो दिन में पलटते हैं तो आपको जानकारी भी बहुत सारा मिलता रहेगा कि कौन सा ग्राहक कब आया या कितने दिनों के बाद आ सकता है, किसे आने में लेट हो रहा है, उनसे बात कर सकते हैं और साथ ही अपने ग्राहकों से अपने शॉप के बारे में फीडबैक भी जरूर ले सकते हैं। दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण बात, डॉक्टर के पास जाओ तो ब्लड प्रेशर और पल्स रेट का आंकड़ा चेक करता है। इंटरव्यू के लिए जाओ तो क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के आंकड़ों को चेक किया जाता है। गाड़ी पर सवारी करना हो तो पेट्रोल और हवा का आंकड़ा चेक किया जाता है। क्या आप अपने business की सही दिशा और दशा की जानकारी के लिए समय-समय पर वक्त और जरूरत के हिसाब से इन आंकड़ों को चेक करते हैं? अगर नहीं करते हैं तो मेरा सजेशन है जरूर कीजिए। आपके business का पूरा कंट्रोल आपके हाथ में होगा, क्योंकि जिंदगी आपका है, लक्ष्य भी आपका है, business भी आपका है और वक्त कहां लगाना है ये फैसला भी आप ही का होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।